नमस्कार, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी खबर हम आप तक लेकर आ रहे हैं। महाठग राजिक कुरैशी गिरफ्तार हो चुका है। जी हाँ, पिछले सात महीने से लोगों को बेवकूफ़ बना रहा था, चूना लगा रहा था और हजारों घरों को बेघर करने वाला राजिक कुरैशी गिरफ्तार हो चुका है। जी हाँ, पिछले कुछ दिनों से लगातार बीसीएन राजिक कुरैशी संबंधित हर खबर, हर जानकारी आप तक लेकर आता रहा, जिसको लेकर के nagpur पुलिस हरकत में आई और यहाँ के commissioner of police Amitesh Kumar ने ये इशारा किया, ये निर्देश दिया कि 48 घंटे के अंदर राजिक कुरैशी को गिरफ्तार करने का निर्देश दिया, जिसको लेकर के क्राइम ब्रांच यूनिट 4 48 घंटे तो छोड़िए, 24 घंटे के अंदर राजिक कुरैशी को मुंबई से गिरफ्तार किया। ये था बीसीएन का news का, हमारे news का एक बड़ा इंपैक्ट, जिससे राजिक कुरैशी जल्द गिरफ्तार हो पाया। दोस्तों, राजिक कुरैशी महाठग, जिसने हजारों लोगों को ठग दिया और हजारों लोगों को, परिवार को बेघर कर दिया, जिसके एपिसोड पिछले कुछ दिनों से लगातार बीसीएन हर एक अपडेट आप तक लेकर आता रहा। सात महीने से सिलसिला शुरू था। सात महीने से, सात महीने में कई हज़ार लोगों इसके ठगी का शिकार हुए। पिछले दो महीने से बताया जाता है, सूत्र बताते हैं कि ये फरार हो गया और पिछले कुछ दिनों से बीसीएन लगातार इसकी अपडेट आप तक लेकर आते रहा है, जिसको देखते हुए nagpur पुलिस कमिश्नर अमितेश कुमार ने क्राइम ब्रांच को यह केस सौंपा और 48 घंटे के अंदर राजिक कुरैशी को पकड़ने की बात की गई थी, लेकिन क्राइम ब्रांच यूनिट 4 48 घंटे बल्कि 24 घंटे के अंदर ही इसे मुंबई से कल शाम को गिरफ्तार कर लिया, यानी कि 23 तारीख की शाम को ही पकड़ लिया गया और 24 तारीख को सुबह मेरे पीछे जो आप गाड़ी देख रहे हैं, वैगनर ये गाड़ी है, इसी गाड़ी से राजिक कुरैशी को सुबह आज चौबीस मार्च को nagpur क्राइम ब्रांच यूनिट 4 में लाया गया है, जिसको लेकर के हम आपको सीधा ग्राउंड रिपोर्ट लिए चलते हैं और क्राइम ब्रांच यूनिट 4 के इंचार्ज से हमारी बातचीत हुई है, वो क्या कहते हैं वो भी सुनते हैं। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से राजिक कुरैशी महाठग इस मामले में बीसीएन लगातार हर खबर, हर अपडेट आप तक लेकर आता रहा। सूत्र बताते हैं कि पिछले सात महीनों से ये महाठगी का काम शुरू था और पिछले दो महीनों से ये फरार था और जिसको लेकर के हर खबर बीसीएन ने आप तक लिया है। और सूत्र के अनुसार जो हमें जानकारी मिली है वो कि राजिक कुरैशी अरेस्ट हुआ है मुंबई से और जिसकी पूरी जानकारी हमारे बीच उपस्थित हैं क्राइम ब्रांच यूनिट 4 के पीआई इंचार्ज सर, वो सारी जानकारी उनसे ले। सर, राजिक कुरैशी को आप लोगों ने कब अरेस्ट किया और कहाँ से अरेस्ट किया?
राजिक कुरैशी को आज अरेस्ट किया है, कोर्ट में आज प्रोड्यूस किया और उनका पीसीआर मिला है। आगे की इंक्वायरी शुरू है, आगे की फर्दर डिटेल्स आपको हमारे वरिष्ठ आपको देंगे।